हमिश्कार मैं हूँ तरशला यादव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी दिल्ली सरकार की शराब नीती को लेकर बीजीपी और आमा आदमी पार्टी आमने सामने है शराब नीती के खिलाव मरे शिशोदिया के घर के बाहर बीजीपी ने प्रदर्शन किया है देखे हमारे सखा सुपोर्ट में दिल्ली में शराब नीती पर संग्राम शराब के फेर में फसे सिसोदिया आमने सामने आए बीजीपी और आप केजविवाल ने बीजविपी पर कसा तंज वो सावरकर की अवलाद है और हम भगत सिंकी बीजविपी का रोब केजविवाल सरकार में हो रहा ब्रश्टाचा इंडिनो राजधानी दिल्ली में सियासी पारा चड़ा हुआ है पीजविपी और आमा आदमी पार्टी एक दूसरे पर सियासी पीर छोड़ रही है दिल्ली में नई शराब नीती को लेकर एकसाइस जूटी में गड़बड़ी के आरोब लेकि हमारा तो सुरू से मानना है कि जो एकसाइस पॉलिसी बिना किसी नियम कानून को देखे बिना लाया गया जिस प्रकार से दिल्ली की महिलाओं के दिल्ली के लोगों के प्रचंड बिरोद के बावजूद भी गली गली में शराब के दुकान खोलना शराब के दुकान को स्कूल के सामने भी मंदिरों के सामने भी मजजीदों के सामने भी मतलब देवालियों के सामने भी शराब की दुकान खोलना, इसकूलों के सामने खोलना, ये सारी अनिम्मित्ताओं के बावजूद उन्होंने न दिल्ली की जनता की सुनी न तो हम सांसदों की सुनी हम आज बहुत प्रसनता व्यक्त कर रहे हैं कि इस पे सीबी आई इनिक्वारी हुई है आरोप है कि नई एकसाइस पॉलिसी के जरी शराब लाइसंसी धारियों को अनुचित लाप पहुचाया गया लाइसंस देने के नियमों की अंदेखी की गई टेंडर के बाद शराब ठेकेदारों के 144 करोर रुपए माफ किये गए आम आदमी पार्टी की लोग प्रियता बढ़ रहे हैं और इससे घबरा कर वो कभी सीबी आई कभी एडी कभी दिल्ली पुलिस इन तमाम हथ्यारों का इस्तिमाल करके आम आदमी पार्टी को रोकना चाहते हैं लेकिन मैं भारती जनता पार्टी से कहना चाहता हूँ मैं नरेंद्र मोदी जी से बहुत साफ सब्दों में कहना चाहता हूँ हम सावरकर को मानने वाले नहीं हैं हम सावरकर के तरह अंग्रेजों से माफी मांगने वाले लोग नहीं हैं, हम सहीदे आजम भगत सिंग की विचार भारा को मानने वाले लोग रिपोर्ट में कहा गया है कि इस नीती के जरिये कोरोना के बहाने लाइसेंस की फीस माफ की गई, रिश्वत के बदले शराब कारोबारियों को लाप पहुचाया गया काउंसलर के इलक्षमों के इंदर लोग हमें वोट देके हमारे केंड़ेट्स को जिता रहे हैं, मद्यप्रदेश में हो रहा है, हर्याना में हो रहा है, करनाटका में हो रहा है, महरास्त्रा में हो रहा है, इसको देखके केंडर सरकार घबराई हुई है, और अर्विंद जरिवाल की बढ़ती हुई प्रसिद्धी से जलन हो रही है और हमने पहले ही कहा था कि अब दुबारा से वही 2016 वाला स्थिती जो है दुबारा आएगी जब दिल्ली सरकार के हर काम को रोकने की कोशिश की जाएगी दिल्ली सरकार के हर मंत्री के उपर CBI की, Income Tax की, ED की Investigation खोली जाएगी कोशिश की जाएगी कि इनको किसी ना किसी तरीके से रुखा जाएगी बता दे कि अभी तक तो मामले में वार पलट वार का दौर चल रहा था लेकिन अब बात सड़क तक आ गई है बीज़पी ने केज़िवाल सरकार को घिरने के लिए जमीन पर उतर कर जम कर प्रदर्शन किया और दिल्ली के एक साइज नीती के खिलाब बीज़पी के साथ कॉंग्रेस का पुख्यमंत्री और आपकारी मंत्री मनीश सोधिया के घर के बाहर लागातार प्रदर्शन देखने को मिला सुब़ छे बजे मनीश सोधिया अपने घर से निकल जाते हैं और अलग-अलग स्कूलों के अंदर दौरा करते हैं सरकारी स्कूलों के अंदर दौरा करते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कौन भ्रष्टाचारी ऐसा है इस दुनिया के अंदर जो सवेरे 6 वजे उठके स्कूलों के दौरे पे निकल जाता है बच्चों का भविष्य बनाना चाहता है। कौन ब्रष्टाचारी असा है तुम लोग सावरकर की ओलाद हो जिसने अंग्रेजों से माफी मांगी थी हम लोग भगत सिंग की ओलाद हैं हम भगत सिंग को अपना दर्श मानते हैं जिसने अंग्रेजों के सामने जुकने से मना कर दिया और फांसी पर लटक गया हमें जेल से फासी के फंदे से डरने लगा, कई बार जेल हुआ है हम लोग बीज़पी की मांग है कि जल से जल मनीश सोधिया की गिरफतारी की जाए पुलिस ने बीज़पी के कई निताओं को हिरासत में ले लिया है बीज़पी सांसद मनाक्षी लेखी ने कहा कि दिल्ली की जनता के साथ धोखा धड़ी की जा रही है इन सब इल्लीगल गैर कानूनी चीजों को लेकर जिस तरीके की धोखा धड़ी दिल्ली की जनता के साथ हुई है और जो बहुत बड़ा जो है स्कैम ही कहेंगे उसका ब्योरा जो है तत्यों के आधार पर अगर केजरिवाल जी देते हैं तो हमें जो है सहुलियत हो जाएगी और इनको ऐसी आफ़त क्या आई कि इनको अर्जेंट नोट सर्कुलेट करना पड़ा बिना 48 घंटे का नोटिस दि क्या आई कुछ नहीं हुआ तो 48 घंटे के नोटिस के बिना बिना एजेंडा सर्कुलेट किये हफ़र तफ़र में इनको ये कागस क्यूं साइन करने पड़े और यह जरा हम सब को बता दे तो बेसिक जो हमारी बात है नई आपकारी नीती की सीवियाई ज्वाट की सफारिश करने वाले मामले में दिल्ली में शराब बेचने वाले दुकंदारों में भी खलबली मचा दी है हाला कि ज्वाट की आज किस किस तक पहुंसती है ये कारवाई के बाद ही पता चलेगा हमारा स्कास रिपोर्ट में इतना ही देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार